प्रेम बेटा, जा जरा छोटी बुआ को जरा मार्केट पहुंचा दे।
क्या माँ, घर में चैन से थोड़ी देर बैठ भी नहीं सकता? अच्छा, बस एक गेम खेलने दो, फिर चला जाऊंगा। तभी शर्मा जी ने प्रेम को यह सब कहते सुन लिया।
फिर क्या क्लास लग गई प्रेम की।
हाँ, सही कहा तुमने। तुम्हें हम सब चैन से बैठने कहाँ देते हैं? दिन भर तो जैसे तू पढ़ाई करता रहता है और बचे हुए समय में घर के काम है ना प्रेम कुमार जी। कितने प्यार से तेरा नाम हम सब ने प्रेम रखा था, लेकिन किसी चीज से तुझे प्रेम ही नहीं, ना पढ़ाई लिखाई से और ना नहीं हमारे बिजनेस से।
माँ ने किसी तरह कोई काम का बहाना करके शर्मा जी को चुप कराया। घर का इकलौता वारिस प्रेम बेचारा दिन भर पिताजी की डांट सुनता रहता, लेकिन क्या करता। बारहवीं में वो फिर से फेल हो गया था, इसलिए चाहकर भी मां का प्यार उसे अब शर्मा जी के गुस्से से नहीं बचा पाता था। इधर बेचारा प्रेम
रोज भगवान के सामने मिन्नतें करता, भगवान जी मेरा नाम प्रेम है, लेकिन जीवन में प्रेम की कमी है, इसलिए किसी काम को प्रेम से करने का मन नहीं करता। कोई मुझे भी प्रेम करने वाली मिला दो, मेरा नाम पूरा कर दो भगवान, फिर पढ़ाई क्या, हर काम मन से प्रेम से करूंगा।
भगवान ने भी देर सवेर प्रेम की पुकार सुन ली। प्रेम के कोचिंग में परी पढ़ती थी, उससे जूनियर थी। मन ही मन प्रेम को पसंद करती थी, लेकिन बात करने में शर्माती थी। एक दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी। परी बस का इंतजार कर रही थी। प्रेम भी खड़ीदा था। परी ने ही बात शुरू की।
आपके पास छाता नहीं है तो हमारे साथ चलिए, आपके घर के आगे गली में मेरा घर है।
प्रेम को जैसे बिना मांगे सब कुछ मिल गया। वो भी परी को पसंद करता था, बस बोल नहीं पाता था क्योंकि वो अपने फेल होने के कारण सोचता था वो मना कर देगी, उससे दोस्ती भी नहीं करेगी। खैर, धीरे धीरे बात आगे बढ़ने लगी। दोनों फोन पर बातें भी करने लगे। प्रेम ने बताया कि वो पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसका मन ही नहीं लगता, इसलिए उसके पापा उससे गुस्सा रहते हैं। परी ने कहा,
तुम मन लगाकर अच्छे से पढ़ाई करोगे तो जरूर पास होगे। अच्छा सुनो, एग्जाम तक मैं तुम्हें पढ़ा दिया करूंगी।
परी की मेहनत और साथ से धीरे धीरे प्रेम मन लगाकर पढ़ाई करने लगा और फाइनल एग्जाम में प्रेम ने स्कूल में टॉप किया। शर्मा जी भी बहुत खुश हुए। उसने प्रेम को गले लगाते हुए कहा कि बेटा, आज तुमने अपने नाम को सार्थक कर दिया। प्रेम खुशी से परी के पास गया और अपने प्यार का इजहार करते हुए कहा कि तुमने मेरी जिंदगी को प्रेम से भर दिया, क्या जिंदगी भर मेरा साथ निभाओगी? परी ने भी मुस्कुराते हुए हामी भर दी। आपको ये Love story कैसी लगी कृपया मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है कि अपने सब्सक्राइबर को इसे भी अच्छा Love story सुनाएं। Thank you so much.